प्यारे खोजियों, जिनोंने जिनको जाना, वे जिन्दा हो गए, जिनोंने जिनको जाना, वे चतन्य हो गए, जिनोंने जिनको जाना, वे इश्वर हो गए, जिनोंने जिनको जाना, अब ये संदेश तो समझ में नहीं आया होगा, जिनोंने जिनको समझा, जिन लोगोंने जिनको समझा, वे जिन्दा हो गए, तो शब्दों को नए डंग से देखेंगे, तो बात समझ में आएगी उसके लिए एक सवाल का जवाब दो कि क्या कभी आपने ऐसी सीन देखी है जिसमें चिराग से निकले हुए जिन को लोग जबरदस्ती अंदर डाल रहे हैं जाओ अंदर अलादिन का जिन चिराग से बाहर निकला है और आप उसको फोरस से अंदर डाल रहे हो वो अंदर जाना नहीं चाता तो यह सीन कितने लोगों ने देखी है देखी है मार अभी मालम ने क्योंकि उसका अर्थ क्या है अभी समझा नहीं है कि यह आप करते हो जब आप ध्यान में बैठते हो यह आप करते हो जब आप ध्यान में बैठते हो तो ये जिन कौन है उसे चिराग में वापस डाला जाता है सुबह जब आप नीन से उड़ते हो तो ये जिन बाहर आता है गहरी नीन से उड़ते हो तो गहरी नीन में आप कहां पर होते हो जिन कहां पर होता है वो अंदर है अंदर कायब हो चुका है इसलिए हर एक इनसान गहरी नीन में जाना चाहता है और वही गहरी नीन जागर तवस्था में लेने की कला ध्यान है अब ये जिन बाहर आकर क्या चाहेगा कि मुझे कुछ काम दो और आपके दिन बर में काम होते हैं थोड़े से जो जिन से करवाने हैं फिर बाकी समय में वो क्या करेगा वो तो काम मांगेगा आपसे वरना परेशन करेगा आपको काम दो काम दो फिर आप क्या करोगे फिर कोई भी काम दोगे उसको जो आप चाहते भी नहीं थे करना वो भी इसको काम दे दोगे क्यों परेशन कर रहा है फिर कौन सा काम दोगे कर आओ, जाओ उसकी कुरसी निकाल लो, बैढ रहा है वो, जाओ, जो ओवर्टेक करें, उसे जगडा करो, रास्ते से जा रहे हो, कोई ओवर्टेक करता है, तो लोग लड़ने के लिए जगडने के लिए तुरंद तयार हो जाते, कि इनको कौन लेशन सिखाएगा वरना, रास चाहिए, तो अब जिन बाहर आगया है चिराग से, और उसको काम चाहिए, और उसको आप काम देते जाते हैं, कौन से काम दे रहे हैं, जो करवाने भी नहीं थे, थोड़े से काम जो सच्मुच आप करवाना चाहते थे, मगर बाकी जो काम सिर्फ परेशानी से बचने के लिए हैं, तो सुबह उठा हुआ जिन, सुबह जागरत हुआ जिन, रात को जाएगा अंदर वापस, उसको बीच में भी अंदर डालना है, जब उसका काम नहीं है, उसको बीच में भी अंदर डाल पाएं, इसके लिए तो समझ पराप्त करने आए, कि ये ताकत से अंदर नहीं जाता, जैसे आप ताकत से नींद भी नहीं ला सकते, कि अभी मुझे नींद लानी ही है, कोशिश करोगे उल्टा और नींद भाग जाएगी, तो कोशिश भी नहीं मगर जिन अंदर भी जाए, इसे ध्यान कहते हैं, समाधी में इंसान जाता है, समय आदी, यानि समय के पहले, समय तो बना संसार बनने के बाद, तब तक समय कहा था, संसार बनने के पाद समय का पैमाना शुरू हुआ जिनोंने जिन को जाना वे जिन्दा हो गए ये जिन कौन है और कैसे ये जागरत होता है और रात तक अंदर जाने को तयार नहीं होता तो इसको कुछ ज्ञान मिलना चाहिए भगती मिलनी चाहिए तभी वो मानने वाला है इसलिए ये दोनों चीजों का मैत्व है ये ज्ञान और भगती इस जिन को अंदर डाल सकते हैं जिनोंने ये समझा जिनोंने ये कला सीख ली कि जागरत अवस्था में भी आँख खोल कर भी गहरी नींद का आनंद लिया जा सकता है तो यहां सब को समझ में आया किस जिन की बात की गई जो जिन सुबह में बाहर आया और कैसे आया अपने पांच बच्चों को भी लाया चोटे चोटे बच्चे एक का नाम है कन्नू दूसरे का नक्कू तीसरे का अक्की चोटे का टिंगू पाच्छे का चिंपू यह पांच बच्चे लेकर आया है चलो अंकल अंटी को नमस्ते करो और वो लग जाते है फिर आप बोलते अभी इनसे कैसे पीछा चुड़ा है जान चुड़ा है अच्छा जाके तु यह कर तु जाके वो कर तो यह आपको एनलोजी में बताया जा रहा है कहानी में के एक चिराग है इसमें कैसे जिन निकला आप अंधर ढालना चाहते हो नहीं जा रहा है फिर उसके पांच बच्चे है तो जब ऐसे उदारन बताय जाते है तो आप तुरन समझ जांए यह किसी और की कहानी नहीं है या चॉकलेट दो, तो कन्नु का चॉकलेट क्या है, कान, कन्नु का चॉकलेट, मुझे अच्छी मुजिक सुनाओ, अच्छा-च्छा कुछ तो सुनाओ, कोई तारिफी कर डाले, सारे शहर में आपसा कोई नहीं, कोई तारिफी कर डाले, उसको चॉकलेट है वा, कुछ तो नहीं चाहिए, तो कन्नु, नक्कू क्या करता है, नक, सुगंद, अच्छे ची सुगंद आनी चाहिए, थोड़ा भी दुरगंद आई, तो परिशान शुरू, दाटना शुरू, नक्कू, दूसरा, अक्की, अक्की यनि आँख, अच्छे अच्छे दिरिश्य दिखाओ, अच चान्त रहुँगा, वरना नराज होँगा, वरना पठकुँगा चीजे, तो अक्की है, टिंगौ है, टंग, जबान, जबान उच्छे ह। कितना टिंगौ है, छटा सा कितना है, जबान कर रखा है, कि दो-दो चीजें जुड़ी है उसके साथ तो, एक स्वाध भी चाहिए, और बड़ भड़ भी करनी है चुप भी नहीं बेटना है तो कुछ तो बोलते रहना चाहता है मेरी सुनो मैं जो बोलू मों सुनो तो यह टिंगु है चिंपु यानि चमडी, तवच्छा इस तवच्छा पर क्या चाहिए अच्छे स्पर्श चाहिए जो आतावारन में अच्छा स्पर्श मिले वो चाहिए वो किदर मिलेगा वो यही खोज रहा है तो यह पांचो बच्चे है और मनु जिन मनु जो है जो कनु को नक्कू को सबको लेकर रहा है यह मनु अब यह दिन बर में चल रहा है और उसमें आप भी हो आप जो एक्चल हो अब आप रात तक निजार करते कभी यह जाएंगे थोड़ा चैन मिलेगा आराम मिलेगा नेंद की गोलियां खा खा कर भी लोग आराम में जाना चाहते है क्योंकि यह ओरिजिनल अवस्था है यह आपका होना है जब जिन अंदर गया है इसलिए इतना प्यार है हर एक को नींद से डरावने सपने आते तो परिशान होता है यह सपने ना आए तो यह समझ में तो आ गया कि ध्यान ही एक ऐसी बात है जो जिन को बीच बीच में अंदर ले जा सकती है तो जिन को अंदर डालें विश्वास को प्रिकट करें प्रेम को प्रिकट करें उसके लिए ये बातें आप सुन रहे हो कि अब मन अंदर चला गया और आप जिन्दा हो गया वरना मन को कुम सा काम दोगे कुछ खोट देखो आँख है तो क्या खोट देखे लोगों में चलो उसको ये काम दे《दो अक्की को ये काम देदो》 कान है तो चुगली सुने जबान है तो चुगली करे निंदा करे इलजाम लगाए तो ये इंदरियों को काम नहीं देना है जिन जो है ये कैसे मरे और उसके लिए आप आज समझ रहे हो, आप जाग रहे हो, हर दिन सुबह में जिन बाहर आता है, वो बाहर आएगा, बाहर ही नहीं आए, ये जिद करो ही मत, आने दो, स्विकार है, स्विकार के साथ, चलो अगला कार्य क्या हो सकता है, मुझे कैसे तैयार होना है, पहली हुमर करोगे, तो सम्वाल बाहोगे, वरना जिन आकर खड़ा होगे, काम दो, अभी आपने हुमर किया ही नहीं है, कौन सा काम देंगे, फिर बोलते हैं फिलाल ये करो, फिलाल इसकी चुगली करो, फिलाल निंदा करो, फिलाल ये करो, फिलाल वो करो, पहली हुमर किया ह तो कि में सुबह उठकर क्या करूंगा दियान कब करूंगा, अभी वक्ति अभ्यकति करूंगा, कारय जो है, मौका जो है परिवार में, प्रेम, आंन्द, मौन کی अभी किसे मैं करने जा रहा हु आज के दिन और यह यह राक्षास आएंगे यह विकार आएंगे तो मैं उस वक्त कैसे निरनेया लूँगा यह हुआ अपको पपेले करना होगा यह हुआ रहना माया में लोग गए कि रात तक यादी नहीं आता मैं काउन तो यह याद आना चाहिए बढ़ना चाहिए, भक्ती बढ़नी चाहिए, हाँ वाके मुझे आजाद होना है, आप मुझे आजादी से प्रेम है, अब वो बंदनों में बंद कर जी रहे थे जो खुद को व्यक्ती मानकर, शरीर मानकर, लिमिटेड मानकर, कि चमणी के अंदर जो जो है वो ही में, इसके ब बंदने आजादी से बढ़ना चाहिए, भुद देखने वाला आइना, फिर वो देखकर आप रोते हो क्या में इतना चोटा क्यों, आप करते हो यह तो आइना चोटा है, यह अएना चोटा है, आप नहीं, तो यह जब समझ आएगी, कन्विक्शन के साथ, यानि अनुभाव के साथ, यानि ध्यान में यह अनुभाव लेने के साथ, कि शरीर छोटा है, लिमिटेड है, मैं नहीं, जो शरीर के द्वारा खुद को जान रहा है, वो अनलिमिटेड है, तो फिर कौन से डर बचेंगे, कौन सी चिंताएं बचेंगी, जब भूल जाओगे, चिंताएं आए सब होंगे, जो आप करते आयो, मगर जो फरक हो गया अंदर, पहले दुखी हो कर कारे कर रहे थे, कारे लेट हो रहे थे, आप खुशी के साथ कारे हो रहे और जल्दी हो रहे, और सकारात्मिक चीज़ेओं की बाड आने लग गई आपके जीवन में, क्योंकि आप चुम्ब चीज़ों को पीतल भगाता है, दुख को ही लाता है, वो दुख को कीषता है, तो हमने ठान लिया, कि अब हम ध्यान में बैठेंगे, तो यही हमें जगाएगा, चल क्या रहा है, ज्यान में बैठते हो तो क्या बता चलता है, चल क्या रहा है, कैसे विचार चल रहे है, क्या क्या मैं सोच रहा हूँ ये मुझे प्यार नहीं करता ये ध्यान नहीं देता ये पर्शलिटी करता है मुझे कोई देखता है नहीं कोई आदरी नहीं मेरा क्या क्या हो बोलते रह रहा है अच्छा ये मेरा मेरा बोल रहा है मेरा है कुन पल है वो तो बता ये मैं कौन, निश्चित कौन, एक्जेक्ली वाट, एक्जेक्ली वाट टो हूम, नक्की का है, तो आप ध्यान में जाग जाते हो. इस प्रित्वी पर क्यों आया हूँ? मुक्ष यानि क्या, क्या मुक्ष इसी जीवन में संभव है? इन सवालों के जबाब अनुभव से प्राप्त होते हैं. अब आई, हमें खोची से इस शिवर के बारे में उनके अनुभव जाने. मोते हैं जशे होते हैं, इस बालज से लflixच बाते हैं, एई बो से पकाती ह। मनेकी ग paljon मिन चाने चाने लगे भी तो अश्य वन माते ही जानौते हैं लिए गए बाद तो मैं यह आली समझा शाहिए नहींकiv होती हो कि हर किसी बास सभी को होती होगी तो मैं यह जबादी हो सा झाल झाल झाल